आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही शानदार न्यूज है। पंजशीर के जो लीडर्स हैं वो अभी भी Afghanistan में है, वो ताजिकिस्तान नहीं भागे। अब खबर ये आ रही थी कि Ahmad Massoud टर्की भाग गए, अमरुल्ला सालेह ताजिकिस्तान भाग गए, लेकिन अब रिपोर्ट में ये सामने आया है कि दोनों ही Afghanistan में है। इनफैक्ट अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, अभी तालिबान का पूरा कंट्रोल पंजशीर पे हुआ ही नहीं है। हम बात करेंगे दोस्तों इस खबर की। चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और इंस्टा पे आए, मैं बहुत जल्द लाइव सेशन लेने वाला हूं UPSC को लेके। आपने पिछला मेरा लाइव सेशन देखा कि नहीं, तो जल्दी आए। और टेलीग्राम पे आपको pdf मिल जाएगी। तो Ahmad Massoud जो हैं रेजिस्टेंस फोर्सेस के लीडर, ही is alive और अभी भी वो Afghanistan में है। पंजशीर की 70% main streets in Panjshir they are under control of the Taliban. देखो ऐसा है, ईरान की न्यूज एजेंसी फार्स ने ये रिपोर्ट किया है और इन्होंने बताया था कि जो Ahmad Massoud हैं वो भाग गए हैं टर्की, साथ ही साथ अमरुल्ला सालेह भी ताजिकिस्तान भाग गए। लेकिन अब इस न्यूज एजेंसी ने बताया है कि नहीं, दोनों ही Afghanistan में हैं। यह बिल्कुल सही बात है कि तालिबान अभी 70% पंजशीर वैली को कंट्रोल कर रहा है, लेकिन पूरी पंजशीर वैली में इनका कंट्रोल नहीं है। 15 अगस्त को आया तालिबान, पूरा तालिब, पूरा Afghanistan तालिबान के कब्जे में, खाली पंजशीर को छोड़ के। Ahmad Massoud चिल्लाते रह गए, बोलते रह गए कि भाई हमको सपोर्ट करो, सपोर्ट करो, लेकिन कोई सपोर्ट कहीं से नहीं आया। अकेले दम पे इस शेर ने लड़ाई की। ये शेर का ही बेटा है, वैसे आपको बता दूं, शेर Afghanistan ahmad shah massoud, जिनको ताजिकिस्तान ने भी हाईएस्ट ऑनर भी दिया था। ताजिकिस्तान, ईरान, ये सब इनको सपोर्ट करते हैं, अच्छी बात है। हालांकि तालिबान ने अपनी इनॉग्रेटिव गवर्नमेंट इनॉग्रेशन सेरेमनी में ईरान को भी बुलाया था, लेकिन अब इनॉग्रेशन सेरेमनी जो है वो एक्सटेंड कर दी गई है, पोस्टपोन कर दी गई है। लेकिन ईरान ने पाकिस्तान को सीधा वार्न किया था, तो कहीं ना कहीं ईरान का सपोर्ट है जो मेन अफगानी है। तो Ahmad Massoud, देखिए मेरा तो ये मानना है भाई कि अगर बेवकूफी और बहादुरी में फर्क होता है, ये लोग अगर भाग भी जाते तो भी कोई इशू नहीं था, क्योंकि अगर मान लीजिए कि अमरुल्ला सालेह, अभी हालांकि कुछ खबर नहीं है, कुछ पता नहीं है, लेकिन चलो अगर रिपोर्ट की माने तो अमरुल्ला सालेह, Ahmad Massoud अगर बाहर भी हैं तो अच्छी बात है ना भाई। ऐसे लोगों को, जैसे लेनिन जो है, लेनिन जब रशियन रेवोल्यूशन लेके आए थे तो वो बाहर ही स्विट्जरलैंड से ही ऑपरेट कर रहे थे। उनको पता था कि अगर मैं वहां पे रशिया में रहूंगा तो मैं मार दिया जाऊंगा। तो इनका जिंदा रहना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये आखिरी उम्मीद है। ये दुनिया से मिले, अमेरिका से मिले, भारत से मिले, सबसे मिले, और सपोर्ट की बात करें कि हमको आप सपोर्ट दीजिए, क्योंकि अगर ये खत्म हो गए तो सब खत्म, उम्मीद ही खत्म हो गई। तो यहां पे जो Ahmad Massoud हैं, खबर के हिसाब से ये जिंदा हैं। अब इससे पहले दोस्तों हम आगे बढ़े, हमारे शानदार कोर्सेज आप लोग जरूर अवेल करें।
और Khabri पे अगर आपको audio courses चाहिए तो मैंने कुछ audio courses Khabri पे बनाए हैं, तो वो आप अवेल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया। साथ ही साथ हमने फ्री टेस्ट सीरीज आपके लिए निकाली है, क्योंकि UPSC का एग्जाम आ रहा है 10 अक्टूबर को, तो अगर आपको टेस्ट सीरीज चाहिए और अगर आप अपनी परफॉर्मेंस चेक करना चाहते हैं, अपनी मैं कितना तैयार हूं वो चेक करना चाहते हैं, तो हर शाम 5 बजे आधे घंटे का टेस्ट होता है, 10 सवाल होते हैं, जरूर अटेम्प्ट करें दोस्तों। टोटल 300 सवाल हैं, डेली 10 सवाल 9 अक्टूबर तक होगा, तो टोटल 300 सवाल, और 8 तारीख को हम 100 सवालों का एक एग्जाम भी लेंगे। अच्छा, उसकी pdf जो है आपको हमारी वेबसाइट Study glows पे मिल जाएगी, वो शाम को अपलोड हो जाएगी, ठीक है। तो अभी तक 2 टेस्ट हो गए हैं, काफी बच्चों ने अटेम्प्ट किया, आप भी अटेम्प्ट करिए। अब देखिए वही है कि तालिबान ने तालिबान ने क्या किया कि पंजशीर को पूरा अपने कब्जे में ले लिया, ऐसी रिपोर्ट्स थी, और आखिरी जो उम्मीद थी वो भी खत्म हो गई। पूरे पंजशीर को ब्लॉक कर दिया, अटैक नहीं किया इन्होंने, घेराव कर लिया ताकि सप्लाई कट हो जाए। अब पंजशीर में खाने की प्रॉब्लम हो गई, 2.5 लाख से ज्यादा लोग पंजशीर में आ गए थे, सारे के सारे मेडिकल की, क्योंकि सप्लाई बंद, ताजिकिस्तान के बॉर्डर से काफी सप्लाई होती थी, अब सप्लाई बंद कर दी और उसके बाद तालिबान एंटर कर गया। फिर फहीम दश्ती हो गए और भी बहुत सारे लीडर्स हो गए, एक के बाद एक पंजशीर के मारे गए। अब इसमें पाकिस्तान का सबसे बड़ा सपोर्ट था दोस्तों। खबर यह भी आई थी कि पाकिस्तान ने एयरफोर्स से अपनी हमला किया है। अब एयरफोर्स के सामने कहां टिक पाएगा, लेकिन अब यह है कि 70% definitely they are under their control, लेकिन जो पूरी वैली है पंजशीर की वो कंप्लीट कंट्रोल पे नहीं है। कासिम मोहम्मदी ने यह बोला है, है ना। ये बताते हैं, इन्होंने फार्स को इंटरव्यू दिया है कि भाई ahmad massoud जो हैं उन्होंने नेशनल अपराइजिंग के लिए बोला था, ये तो आपको पता ही है। लास्ट मंडे जब सब खत्म होने वाला था तब इन्होंने अफगानियों से अपील की थी, सारे Afghanistan वासियों से अपील की थी कि जहां पे भी हो, जहां पे भी खड़े हो, जहां पे भी रुके हुए हो, जहां पे भी रहते हो, उठो और लड़ो, एक नेशनल अपराइजिंग शुरू करो तुम्हारी डिग्निटी, फ्रीडम और प्रॉस्पेरिटी के लिए। बहुत शानदार चीज बोली थी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अभी कल ही खबर आई थी कि तालिबान औरतों को पूरी आजादी दी है, ऊपर से नीचे तक ढकी हुई है वो औरतें, मतलब आप समझ लीजिए कि बहुत बुरी हालत हो गई है, है ना। तो अफगान सरकार के जो एम्बेसडर हैं ताजिकिस्तान, उन्होंने यही बोला है कि अहमद शाह मसूद, अमरुल्ला सालेह नहीं Afghanistan से बाहर गए हैं। अमरुल्ला सालेह का भी यह था ना कि ताजिकिस्तान भाग गए, लेकिन ताजिकिस्तान खुद बोल रहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, अभी भी वो तालिबान में ही है, तालिबान से लड़ाई करे, Afghanistan में है। जाहिर अकबर जो कि दुशानबे के इन्वॉय हैं, ताजिकिस्तान की कैपिटल है दुशानबे, है ना, उन्होंने यही बोला था कि अब अशरफ गनी तो ताजिकिस्तान में है, उन्होंने यही बोला था कि हम लगातार अमरुल्ला सालेह और रेजिस्टेंस लीडर से कांटेक्ट बनाए हुए हैं। ये चीज फिर उसके बाद वही है कि दोनों ही यहाँ पे हैं और ये जो भतीजा है और जो अमरुल्ला सालेह का निफ्यू है, उसने भी बोला था कि ये बिल्कुल सही बात है कि तालिबान ने बुरी हालत की है। अमरुल्ला सालेह के जो भाई हैं वो कहीं जा रहे थे, रोक के उनको गोली मार दी। तो हमारे साथ नाइंसाफी तो हो रही है, लेकिन पूरा कंट्रोल नहीं है। हम लोग लगातार कांटेक्ट में हैं और जंग अभी जारी है। तो देखते हैं दोस्तों आगे क्या होता है। फिलहाल आगे उम्मीद कुछ कमी लग रही है, लेकिन ये सही है कि अगर लीडर्स बचे हुए हैं तो आगे की उम्मीद बढ़ सकती है। और फिलहाल आपको पता ही है कि जो तालिबान में अभी तक पूरी प्रॉपर सरकार बनी है नहीं, जो केयर टेकर सरकार बनी उसमें तो आधे से ज्यादा आतंकवादी मोस्ट वांटेड हैं। पाकिस्तान क्या पूरा छाप उसमें दिखती है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.